हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि जो डिस्काउंट का प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं पर पहला प्रश्न है, एक किताब की कीमत चार सौ रुपये है, यदि आठ प्रतिशत की छूट दी जाए तो किताब की मूल्य निकाले। देखिए इस प्रश्न को हल करना बिल्कुल आसान है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर दिया हुआ है छूट है आठ प्रतिशत, यानी देखिए यहाँ पर है प्रतिशत के रूप में। तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे कि रुपए के रूप में छूट कितना होगा। देखिए किताब की कीमत कितना था, वह था चार सौ। तो सबसे पहले लिखेंगे चार सौ को, और देखिए छूट कितना है आठ प्रतिशत की। तो हम लोग चार सौ का आठ प्रतिशत को निकालेंगे। देखिए का का मतलब होता है गुना, और यहाँ पर देखिए आठ प्रतिशत है तो यहाँ पर लिखेंगे आठ प्रतिशत को। अब देखिए यहाँ पर लिखेंगे सबसे पहले चार सौ को, यहाँ पर रहेगा गुना, यहाँ पर लिखेंगे आठ को, जब प्रतिशत का चिन्ह हटता है तो इसके बट्टा में लिखेंगे सौ को। अब देखिए यहाँ पर जो भी संख्या कटेगा इसको आपस में काटना है। यह दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा, चार से गुना आठ में करें तो यह हो जाएगा बत्तीस। यानी देखिए छूट रुपए में कितना आ गया, वह आ गया बत्तीस रुपये। यानी देखिए चार सौ रुपये का किताब है, अगर आठ प्रतिशत की छूट है तो छूट रुपए में कितना होगा, वह हो जाएगा बत्तीस रुपये। अब देखिए किताब की कीमत को निकालना था तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, जितना का किताब होगा इसमें से जितना छूट आएगा उसको हम लोग घटा देंगे। यानी देखिए जीरो में से दो नहीं घटेगा तो हम लोग यहाँ से हासिल इसमें लेंगे, यह हो जाएगा दस और यह हो जाएगा तीन। अब यहाँ से हासिल इसमें जाएगा, यह हो जाएगा नौ और यह हो जाएगा दस। दस में से दो घटाने पर यह बच जाएगा आठ। यह संख्या था नौ, नौ में से तीन घटाने पर यह बचेगा छः और यह संख्या बचेगा तीन। यानी किताब की कीमत कितना होगा, वह हो जाएगा तीन सौ अड़सठ रुपये। देखिए एक तरीका यह है और एक तरीका मैं आप लोग को और भी बता देता हूँ। जैसे देखिए किताब की कीमत कितना था, वह था चार सौ, और देखिए छूट कितना था, छूट जो था वह था आठ प्रतिशत। देखिए किताब का जो मूल्य है यह अपने आप में सौ प्रतिशत होता है, यानी सौ प्रतिशत का दाम यहाँ पर देखिए चार सौ है, यहाँ पर देखिए आठ प्रतिशत की छूट है तो हम लोग छूट को सौ प्रतिशत में से घटा देंगे। देखिए सौ में से आठ घटाने पर यह बचेगा बानवे प्रतिशत। तो अब आपको क्या करना है, यह जो चार सौ है इसका आपको डायरेक्ट बानवे प्रतिशत को निकालना है, यानी बानवे प्रतिशत जो होगा किताब की कीमत होगा। तो अब हम लोग यहाँ पर लिखेंगे चार सौ गुना बानवे प्रतिशत। अब हम लोग देखिए इसको हल करने के लिए यहाँ पर लिखेंगे चार सौ को, यहाँ पर रहेगा बानवे, जब प्रतिशत का चिन्ह हटता है तो इसके बटा में लिखा जाता है सौ को। यह दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा। अब आपको चार से गुना करना है बानवे में, चार से गुना दो में करें तो यह हो जाएगा आठ, चार से गुना नौ में करें तो यह हो जाएगा छत्तीस। देखिए अगर आप इस तरीका से भी हल करते हैं तो भी आपका आंसर सेम आएगा। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि जो इस तरह का डिस्काउंट का प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है।